हम आज इस पहली केबिनेट के बाद में मैं आप सबका स्वागत करता हूँ विलंब से बात आई इसकी मैं छामा चाहता हूँ दो तीन चार बड़े वैसे तो हमने काफी निर्णे आज किये हैं इस केबिनेट की बेठक में जिसके माध्यम से दूर दरश्टी से दूर गामी दरश्टी से स्टेट के लिए वो बड़े सब के लिए हित्मे भी रहेंगे कुछ उल्लास के और अच्छे भी निर्णे हुए हैं जैसे फूट सेप्टी नियम लागू होने के बाद खुले में मांस या अंडे की दुकान चलाना यह सरकार भरत सरकार ने भी इसमें दिसानिर्दे जारी किये वे हैं इस चीज को कड़ाई से लागू करने के लिए हमने कविनेट में इसके संबन में तैयारी करने के लिए कहा है और चुकि इस दिसा में योगी प्रकार से जन जागरन भी हो जाए और जो इनको यह बिजनेस करना उनको उसके दाइरे भी बता दिये जाए कैसे करना है क्या करना है उनको भी इन सारी बातों के अविरनेस के साथ लेकिन सासन के इस तर पर हमने निड़ने किया है कि यह चीजों को लेकर के जनता की सुरक्षा भी जरूरी है और जिनको जिनका व्यवसाय करना है या जिनको इसको खादिपदार के उप्योग मिलेना है तो वो उनकी जान भी जोखम में निडालें एक निड़ने हमने किया है कि हर जिले के अंदर युवाओं के लिए एक एक्सिलेंस कालेज बनाया जाए जो सभी प्रकार की नई शिक्षानिती के माध्यम सभी कोर्स की वो पड़ाई वहां हो सके लगबग बावन कालेजों का चेन हम कर रहे हैं अग सिलेंस कालेज के नाम से उनको जाना जाएगा एक निड़ा हमने किया कि यह जो डिगरी मार्शीट और यह सब डाकुमेंट्स को अवेरने के लिए बच्चे परिशान होते हैं कही बार जाने आने के लिए सारी जंजेट होती हैं कही बार नकली लोग बना लेते हैं तो सरकारी 16 उनिश्टी 52 प्राइवेट उनिश्टी सभी में इसको लागू करने के संबंद में आज है नेरे किया एक आधतन अपराधी जो बार बार अपराध करता और छूड जाते हैं इनके लिए होम डिपार्टमेंट से कहा है तो 437-39 के अंतरगत CRPC में इन पे दंडात्म क करते हुए उनकी जमानत भी होगी तो जमानत निरस्ट कराई ताकि क्राहिम पर कंट्रोल करने के दिसामें लाइन ओर्डर की दर्ष्टी से मला महत्तु का निड़ने है एक प्रदेस में वैसे तुसको मालूम है सुप्रियू कोड ने गाइडलाइन दिये ध्वनी विस्तार में अलग-अलग इस्तिती भी है तो एक युरानिमस सद्धानतिक रूप से तम सहमत है लेकिन अगर ऐसा लगता है कि जहां कोई पर्मीशन की जरुक पड़ेगी तो वो पर्मीशन के हम जाएंगे अधर बगिर पर्मीशन कोई चला इसको हम पसंद नहीं करेंगे साइबर पेसिल फेंदुपत्ता संग्रण के लिए तीनजार की प्रतिवोरा की जो हमारी सीमा थी अब उसको चार हजार प्रतिवोरा करने के आदेश इसको जारी करने के लिए बता जेगा एक साइबर पेसिल का दाइरा भी एक जनवरी दो हजार चोईस से कोई भी अपना दस्तावेज का पंजीगन कराता रथा रजिष्टी कराता है तो अलग से नामंतरन कराने के लिए जाए वो परेसान हो इसके बजाए जैसे रजिष्टार आफिस में रजिष्टी कराएंगे उसी समय उसकी सारी प्रोसेस नामंतरन की भी हो जाए तो यह सरलीकरण है जिसके माद्यम से एक आल्रेडी दस्तारेज बन रहा है तो बार बार आप विवागों में नहीं जाना चाहिए इसी अपिक्शाव मैंने सभी धार्मी किस्थल की बात कही है हमने कहा कि धार्मी किस्थल पे अगर कोई शीमा का उलंगन करेगा तो उसके लिए कारवे करेगा हमने लगा है पंदरा दिन के अंदर इसमें रिपोर्ट मांगी है और इसमें एक जानकरी और देता हूँ भगवान के भगवान राम के मंदिर का गर्बगर का प्रवेस का बड़ा कारिकरम 22 जनवरी का हुने वाला है और हम सब का सोभाग यह है कि हम सब उसके साक्षी बन रहे हैं लेकिन हम यह भी नहीं भूले कि जब राम अंदिर अंदुलन में कार सिवकों के उपर यूपी की बॉर्डर पे जो अत्याचार हुए थी तो वो खराब दोड़ था कठिन दोड़ था और उस कष्ट के समय के बात को तो आप याद करना भी कठिन है लेकिन 500 साल बाद ऐसा मोका आ रहा है जब प्रदान मंदिर जी श्मयमा उपस रहेंगे 22 जनवरी को रामलला गरवगर में प्रवेश करेंगे तो राम मंदिर के मार्ग में हम इस बार मत देश शरकार सभी राम भक्तों का हर जिले से राम मंदिर क्या यूद्या के जाने वाले मार्गmeye स्वागत करेगी हम उनका अभिननदन करेंगे इतलक रोली लगाएंगे उससाओके साथ हम पूरे आईजन में सम्मिलित होंगे और प्रेड करेंगे कि पूरे आईजन को और श्रमरणी बनाए जाए बहुत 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 धन्यमाद था अलने के लिए पहुँचे मुक्यबंतरी मोहन यादव को आप सुन रहे थे जो पहला कारियभार उन्होंने संभाला सबसे पहला जो निर्देश था वो तेज आवाज पर प्तिबंध का था सभी धार्मिक स्थलों पर जो तेज आवाज में लाउड स्पीकर बजाए जाते हैं उसको नियंतृत किया गया उसके बाद जो कुछ और फैसले लिए गए उसके बारे में यहाँ पर मीडिया को ब्रीफ करते हुए विस्तार पूर्वक जानकारी देते हुए आप सुन रहे थे मोहन्यादव को मुख्यमंत्री खुले में मांस और अंडा को लेकर उन्होंने एक फैसला लिया उनके सरकार ने की अब इस तरह से खुले में मांस की बिक्री या अंडे की बिक्री ये पूरी तरह से रोग दिया जाएगा इसके अलावा युवाओं के लिए एक बड़ा फैसला लिया गया वो ये कि Excellence College हर जिले में खोले जाएंगे Excellence College के माध्यम से युवाओं को एक उन्नत शिक्षा दे करके उनके हाथ में एक हुनर देख करके उन्हें रोजगार के रास्ते पर आगे बढ़ाया जाएगा ये एक्सिलेंस कॉलिज का ये लक्षर आएगा इसके अलावा साइबर तहसील का उन्हें जिक्र किया कि अपने कागजातों को बनवाने के लिए जिस तरह से लोग इधर उधर उससे बचाने के लिए भी